कहते हैं ना, एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, वैसे ही हमारी Film इंडस्ट्री में भी उगते सूरज को सलाम किया जाता है और किसी सितारे की चमक फीकी पड़ते ही उसे भुला भी दिया जाता है। बॉलीवुड में अलग-अलग दौर में ऐसे कई कलाकार आए जिन्होंने अपने करियर के शुरुआती दौर में तो खूब ऊंचाइयां देखी, लेकिन उसके बाद धीरे-धीरे इंडस्ट्री ने इस तरह भुला दिया कि वो गुमनामी के अंधेरे में जिंदगी काटने को मजबूर से हो गए। ना किसी ने उन्हें मुड़कर देखा, ना ही उनकी फिक्र की। आज इस वीडियो में हम कुछ ऐसे ही सेलेब्स के बारे में बात करेंगे जिन्हें शायद लोग और बॉलीवुड भूल से गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं मेरे और आपके साथ उन गुमनाम सेलेब्स की कहानी। शुरू करने से पहले सब्सक्राइब तो कर ही दीजिए हमें, ताकि मैं ऐसी वीडियोस आप तक लाती रहूं। एक दौर था जब rahul roy की लड़कियां दीवानी हुआ करती थी। हर कोई उनकी Film आशिकी के गाने गुनगुनाता था। सलून वाले तो rahul roy की स्टाइल में कटिंग करना सीख रहे थे। मतलब क्या स्टारडम था भाई साहब। आशिकी के बाद इस एक्टर को धड़ाधड़ फिल्में मिलने लगी, पर इनमें से बहुत सी Film कामयाब नहीं हो पाई। आशिकी गर्ल अनु अग्रवाल और राहुल की जोड़ी Film गजब तमाशा में फिर से दिखी, लेकिन इस सब के बाद भी ये Film फ्लॉप हुई। कुछ सालों के ब्रेक के बाद राहुल 2005 में फिर मेरी आशिकी के साथ पर्दे पर लौटे, लेकिन बात नहीं बनी। राहुल फिर दिखे बिग बॉस के फर्स्ट सीजन में बतौर कंटेस्टेंट, और इस बार फैंस ने राहुल को भरपूर प्यार दिया और आखिरकार वो बिग बॉस के बॉस बन गए। अब आशिकी की बात हो रही है तो आशिकी गर्ल को कैसे भूल सकते हैं, अनु अग्रवाल। 1990 में अनु लाखों करोड़ों के दिलों की मलिका बन गई थी। इसके बाद उनकी खलनायिका नाम की एक और Film आई, लेकिन आशिकी जैसा जादू इनकी कोई Film नहीं चला पाई। 1996 में रिटर्न ऑफ ज्वेल थीफ के बाद वो गायब हो गई। सालों बाद पता चला कि अनु का 1999 में एक बड़ा एक्सीडेंट हुआ था, जिसके बाद वो 29 दिन कोमा में रही और काफी बातें भूल गई। आजकल वो योगा इंस्ट्रक्टर का काम कर रही हैं। सलमान खान की Film मैंने प्यार किया में प्यार और दोस्ती का पाठ पढ़ाने वाली भाग्यश्री। रुकिए, लेकिन क्या आप जानते हैं कि भाग्यश्री सांगली की राजकुमारी हैं? उनके पिता वहां के राजा। सीरियल कच्ची धूप से अपना एक्टिंग करियर शुरू करने वाली भाग्यश्री को सलमान के साथ मैंने प्यार किया में फिल्मी डेब्यू का चांस मिला।
जिसने इन्हें चांद पर पहुंचा दिया। लेकिन इस Film के फौरन बाद एक्ट्रेस ने शादी कर ली। हर कोई उन्हें अपनी Movie में लेने के लिए दरवाजे पर खड़ा था, लेकिन उनकी शर्त ऐसी थी कि सभी हैरान रह गए। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसी क्या शर्त रख दी भाई, मैं हूं ना बताने के लिए। तो सुनिए, उनकी शर्त थी अगर वो Movie करेंगी तो अपने पति हिमालय दस्सानी के साथ ही करेंगी और कोई हीरो नहीं चलेगा। कुछ फिल्मों में दोनों साथ नजर भी आए, लेकिन वो फिल्में अनफॉर्चुनेटली फ्लॉप हो गई। बाद में इंडस्ट्री ने उन्हें भुला दिया। टीवी में कभी सीआईडी शो में वो नजर आई, कभी झलक दिखलाजा में कंटेस्टेंट के तौर पर दिखाई दी। आखिरकार भाग्यश्री कंगना रनौत की Film थलाइवी से इंडस्ट्री में वापस दिखी, लेकिन पहले जैसा जलवा फिर कभी नहीं दिखा। राज कपूर के निर्देशन में 1985 में आई Film राम तेरी गंगा मैली। इस Film में दिखी मंदाकिनी और वो अपनी खूबसूरती और एक्टिंग के चलते रातों रात स्टार बन गई। इसी Film में एक बोल्ड सीन था जिसमें वो सफेद साड़ी पहने झरने के नीचे नहाती हैं। इस सीन ने उन्हें बॉलीवुड की नई ग्लैमर गर्ल का टैग दिया और इसके बाद मंदाकिनी ने एक के बाद एक कई हिट फिल्में की, लेकिन इनका सितारा जितनी तेजी से चमका उतनी ही जल्दी डूब भी गया। 90 के दशक की शुरुआत में मंदाकिनी का नाम अंडरवर्ल्ड डॉन से जुड़ने लगा, जिसका उनके बॉलीवुड करियर पर बहुत असर पड़ा और उन्हें काम मिलना मुश्किल हो गया। इसके बाद मंदाकिनी कहीं गायब हो गई। Next on my list is Kumar Gaurav, जो रातों रात स्टार बने और फिर अचानक जैसे कहीं गुम हो गए। अपनी पहली Film में न केवल कुमार की एक्टिंग की तारीफ हुई, बल्कि लोग उनके स्टाइल को भी कॉपी करने लगे। इंडियन सिनेमा के दिग्गज अदाकार राजेंद्र कुमार के बेटे kumar gaurav अपने पिता के नक्शे कदम पर चले, लेकिन वो उनकी तरह सिल्वर स्क्रीन पर खास चमक नहीं बिखेर सके। हालांकि kumar gaurav की पहली Film लव स्टोरी आज भी बॉलीवुड की सबसे फेमस प्रेम कहानी वाली फिल्मों में से एक है। पहली ही Film में कुमार ने वो स्टारडम, वो शोहरत का मुकाम हासिल किया जिसे पाने के लिए एक्टर्स को कई सालों का इंतजार करना पड़ता है। आपने कहावत सुनी होगी कि वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता। ऐसा ही कुछ kumar gaurav के साथ भी हुआ। पहली Film हिट होने के बाद धीरे धीरे उनका करियर ढलान पर आ गया। लव स्टोरी की सक्सेस के बाद उनकी फिल्मों के ना चलने की वजह से उन्हें वन Film वंडर कहा जाने लगा। एक दिन ऐसा आ गया कि वो हमेशा के लिए बड़े पर्दे से गायब हो गए। ताज्जुब की बात है कि जिसके पिता का स्टारडम इतना था कि उसे जुबली कुमार के नाम से जाना जाता था, उसी का बेटा अचानक गुमनामी के अंधेरे में खो गया। मुझे कमेंट करके जरूर बताइए अगर इस लिस्ट में मैं किसी स्टार को मिस कर गई हूँ। अभी के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा। अच्छा तो हम चलते हैं।